आज मैं LIC पेमेंट करने की प्रोसेस बताने जा रहा हूँ, जिसमें आप सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। गूगल क्रोम में आप टाइप करेंगे पे LIC. उसके बाद आपके सामने जो पेज डिस्प्ले होगा उसमें फर्स्ट लिंक आपको दिया है pay premium online life insurance corporation of India. इस लिंक पर आप क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें लिखा हुआ है पे डायरेक्ट और pay premium through e service, जिसमें आपका पहला लिंक है पे डायरेक्ट, इस पे आप क्लिक कर देंगे। पे डायरेक्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपको डिस्प्ले होगा एक ऑप्शन जिसमें लिखा हुआ है पे डायरेक्ट। उसके नीचे देखिए लिखा हुआ है पे सिलेक्ट। अब इसमें कौन सा आप प्रीमियम पेमेंट करना चाहते हैं उस प्रीमियम पेमेंट को आप सिलेक्ट करें, जिसमें पहला आपको लिखा हुआ है रिन्यूअल प्रीमियम, दूसरा है एडवांस प्रीमियम पेमेंट, तीसरा है लोन पेमेंट, चौथा है लोन इंटरेस्ट पेमेंट, जिसमें आपका पहला है रिन्यूअल प्रीमियम रिवाइवल। इस पे आप क्लिक करें। इस पे क्लिक करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन मिलेगा, एक बैक और एक प्रोसेस। आपको अगर आगे बढ़ना हो तो आप प्रोसेस करेंगे। प्रोसेस करने के बाद आपको कस्टमर का वैलिडेशन डिटेल्स पूछेगा, जिसमें आपको पहला पूछ रहा है पॉलिसी नंबर। अगर पॉलिसी नंबर आपके पास अवेलेबल है तो आप अपने पॉलिसी नंबर उसमें डालें। उसके बाद दूसरे में है आपको डेट ऑफ बर्थ। इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ को इनपुट करना है। जो आपको डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ वही आप इसमें इनपुट करेंगे। उसके बाद मोबाइल नंबर पूछ रहा है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कितना प्रीमियम अमाउंट है वो आप डाल दें। उसके बाद ईमेल आईडी डाल दें मस्ट, क्योंकि इसी पर आपको जो पेमेंट करेंगे उसका रिसिप्ट इसी पर जाएगा, इसलिए आप ईमेल को डालना न भूलें। इस प्रोसेस को डालने के बाद आप नीचे थोड़ा सा ड्रैग करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा I agree, इस पर आप क्लिक कर दें। उसके बाद सबमिट बटन पर प्रेस कर दें। ओके, ओके करने के बाद देखिए आपके सामने इसका विवरण आ गया, जिनके नाम से है और उनका पॉलिसी नंबर, ड्यू डेट भी दिखा रहा है, ड्यू टू कितना से कितना तक, प्रीमियम अमाउंट आपका हो गया टोटल। आप इसको आगे बढ़ के पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने का प्रोसेस आपसे दे रहा है BillDesk, cheque pay and cheque pay, Paytm, BillDesk. आप बिलडेस्क पे क्लिक कर दे, जिनके पास पेटीएम होगा पेटीएम से भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको पेमेंट करना है credit card, debit card, internet banking, QR code, UPI, आपको जिससे करना हो आप कर सकते हैं। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग हो तो इंटरनेट से कर दें, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड हो तो क्रेडिट का कर दें, डेबिट कार्ड हो तो डेबिट कार्ड से कर दें, क्यूआर कोड से भी कर सकते हैं। हमने आपको यहाँ यूपीआई से आज पेमेंट करने के लिए बता रहे हैं, जिसमें यूपीआई आपको फ़ोनपे, गूगल पे, भीम यूपीआई, पेटीएम, अमेजन पे बहुत सारे ऑप्शन दिया है, जिसमें आपको करना है आप कर सकते हैं। आपको ये टाइम रहते आपको ये पेमेंट की प्रक्रिया आपको कर देना है पूरा।